हाय एवरीवन, दोस्तों MS Excel के इस वीडियो में हम MAX और MIN फंक्शंस का यूज़ करना सीखेंगे। बेसिकली MAX फंक्शन का यूज़ करते हैं हम किसी भी एरेज के मैक्सिमम वैल्यूज़ को फाइंड करने के लिए, और MIN फंक्शन का हम यूज़ करते हैं किसी भी एरेज के मिनिमम वैल्यू को फाइंड करने के लिए। एरेज इन द सेंस ये हमारा कॉलम हो गया, इस कॉलम के अंदर में जो MAX वैल्यू है उसका हम फाइंड करने के लिए MAX फंक्शन का यूज़ करते हैं, और जो मिनिमम, मिनिमम वैल्यू है उसको फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे MIN फंक्शन का यूज़ करते हैं। हमने यहाँ पे एक टेबल लिया है जिसमें एक डिफरेंट स्टूडेंट्स का नेम दिया हुआ है और सेकंड कॉलम में हमें इंग्लिश का उसका मार्क्स दिया हुआ है। तो हमें यहाँ पे फाइंड करना है कि किस स्टूडेंट्स को मैक्सिमम मार्क्स मिले और किसे मिनिमम मार्क्स मिले, राइट। ये चीज़ें फाइंड करना है। तो फाइंड करने के लिए सिंपली हम यहाँ आएंगे अपने MAX वाले कॉलम पे और इस सेल को सेलेक्ट करने के बाद हम फॉर्मूला लिखेंगे equal to max, then open bracket, open bracket के अंदर में इस एरे को हम सेलेक्ट कर लेंगे, राइट। सेलेक्ट करने के बाद हम ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे यहाँ पे हमारा जो मैक्सिमम वैल्यू है 87, जो कि सुनीता नाम के स्टूडेंट के सामने है, तो ये हमारा मैक्सिमम वैल्यू आ गया, राइट। मिनिमम वैल्यू फाइंड करने के लिए सेल सेलेक्ट करेंगे। सेल सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मूला लिखेंगे equal to min, then open bracket, open bracket करने के बाद अगेन हम पूरे एरेज को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज और एंटर प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मिनिमम वैल्यू है यहाँ से 39, जो कि अगर इसमें फाइंड करेंगे हम, हम तो 39 यहाँ पे आ रहा है शम्मा के सामने, राइट। तो हमारा मिन वैल्यू यहाँ से एज ए फाइंड कर सकते हैं एज 39 और मैक्सिमम वैल्यू 94, राइट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.